अच्छा अच्छा, आपको स्मार्ट बनना है, आप आए हो इंडिया के सबसे smart podcast the Ranveer show hindi clips के चैनल पर। Subscribe, hit that like button और ये वीडियो को शेयर कीजिए। थोड़ा डार्क सवाल पूछना है आपको। अम, ओके, दो चीज़ें। पहले तो लोग कहते हैं कि जब भी एक Actor कोई कैरेक्टर को प्ले करता है, उस कैरेक्टर की कोई चीज़ उस Actor के साथ हमेशा के लिए रह जाती है। तो वो पूछना है आपको harshad mehta के बारे में। harshad mehta की वो कौन सी चीज़ है विच आई फील कि you will never you know let go of. दूसरी, दूसरा सवाल मैं बाद में पूछता, पहले ये बता दो।
तो मुझे लगता है हम लोग जितने भी किरदार करते हैं ना, वो सारे किरदार के कुछ ना कुछ अंश हमारे अंदर रह ही जाते हैं।
हम्म, तो उनसे क्या लिया था आपने?
harshad mehta के किरदार में मुझे दो तीन चीज़ें जो बहुत इंटरेस्टिंग लगी थी वो कि हिज पैशन और वो जो एटीट्यूड था वो एंड तक लड़ने का, चीज़ से चिपके रहने का, करते रहने का, वो बहुत सही था। ना how you use it, when you use it, negatively positively, it's a different thing.
हम्म, आपको लगता है harshad mehta की सोल आपको देख के कहीं कुछ फील कर रही होगी? एंड इफ येस देन क्या?
मुझे लगता है ये जितने भी कैरेक्टर्स मैंने बहुत रियल लाइफ कैरेक्टर्स किए हैं, बहुत बायोपिक कैरेक्टर्स क्रिएट किए हैं, स्टेज पे ज़्यादा किए हैं, स्क्रीन पे तो ये पहला ही मौका था, पर ये ऐसे जितने भी किरदार किए हैं ना, कहीं ना कहीं आई फील द सोल।
ये बात आप समझा सकते हो harshad mehta के बारे में?
harshad mehta के बारे में मुझे ऐसा लगता है when I, I was creating that character, when I was performing certain scene, I actually feel that way. अब ये नहीं पता मुझे कि उन्होंने तब क्या फील किया होगा या वो कैसे है, but I can just share my experience कि जब मैं वो, बहुत सारे सीन ऐसे थे जब मैं वो करता था तो आई फील कि इस टाइम पे क्या फील हुआ होगा उन्हें, और इसे कोई किसी बुक में लिख ही नहीं सकता, इसे वर्ड में डालना बहुत डिफिकल्ट है, क्योंकि राइटर्स ने भी जब लिखा होगा, चाहे वो सुचेता दलाल जी ने जब बुक भी लिखी है, उनका पूरा पॉइंट ऑफ व्यू है, उनका पूरा एनालिसिस है, बट एक आदमी के अंदर क्या चलता है वो लिखना पॉसिबल नहीं है।
हम्म, शायद harshad mehta की एक ख्वाहिश रही होगी कि I want my story to be told in this way,
You may never know that works that way.
And आपके थ्रू ये स्टोरी बोली गई हो।
I am the chosen one then.
<laughs> नहीं, बट आप यशराज मुखाटे को जानते हो ना, जिन्होंने ये सब रसोड़ा और तो अभी रिसेंटली उनके साथ एक एपिसोड किया था, ए आर रहमान की बातें हो रही थी वहाँ, तो उसमें हमने माया कॉन्सेप्ट के बारे में बात किया था।
<laughs>
माया कॉन्सेप्ट के बारे में आप जानते हो?
Hmm.
लोग कहते हैं कि हमारे आसपास एक सिमुलेशन चल रही है, कि ये सब रियल नहीं है।
Hmm.
तो जब मैं और आप बातें कर रहे हैं, मेरी सिमुलेशन आपकी सिमुलेशन से बातें कर रही है।
Okay.
Okay, so that basically means कि जो भी आर्ट आप अपने आसपास देखते हो, ये आर्किटेक्चर भी हो सकता है, सॉन्ग्स हो सकते हैं, फिल्म्स हो सकते हैं, अम, जो भी, जो भी आर्ट आप अपने आसपास देख रहे हो, वो यूनिवर्स का एक मैनिफेस्टेशन होता है जो लो-, अलग-अलग लोगों के फ्लो स्टेट के थ्रू बनाया जाता है।
राइट.
और, अ, अगर मान लो जिस इंसान ने महाभारत लिखी, ठीक है, या जिस इंसान ने रामायण लिखी, that person ten thousand years back would have thought कि हाँ अगर 2010 में मुझे खुद को मैनिफेस्ट करना है उस टाइमलाइन के लिए, तो फिर I will choose B R Chopra to make it, I will choose Ramanand Sagar to make it.
हम्म।
तो ये आपने वही वही चीज़ कह दी है।
हाँ, वैसा वैसा होता ही होगा। आप देखिए ना, इतने सारे लोगों में से एक्टर्स का तो मैं एक चीज़ बहुत बहुत विश्वास से मानता हूँ इसे कि एक्टर ही एक ऐसा प्रोफेशन है जिसमें आप एक ज़िंदगी में बहुत सारी ज़िंदगियाँ जी सकते हो,
हम्म हम्म
अलग अलग किरदार करके।
उसके नेगेटिव इफेक्ट्स भी हो सकते हैं,
होते हैं बहुत सारे नेगेटिव इफेक्ट्स होते ही होंगे इसको। बहुत सारे लोग इसे बहुत ज़्यादा दिल पे भी ले लेते हैं, then it becomes difficult for them, for characters, then it becomes difficult for them because see ultimately it's emotionally draining.
like if a character is dark. Hmm
जितने इमोशंस हम क्रिएट करते हैं स्टेज पे या कैमरे के सामने, वो सारे इमोशंस हमें जीने पड़ते हैं तब।
हम्म
तो वो गुस्सा, वो हंसी, वो डिप्रेशन, वो सारी चीज़ें हम अगर मैं अगर अंदर से फील नहीं करूँगा तो मैं निकाल नहीं पाऊँगा, तो वो फेक तो तुरंत पता चल जाएगा।
हम्म हम्म हम्म।